जब बंदर इंसान में तबदिल हुआ तो उसमें एक नई आदत ये भी लग गई कि वह अपनी सुंदर्ता को प्रदर्शित करने लगा। पहले के दौर में सिर्फ नवाबों और राजा महराजाओं के पास ही इतना पैसा और फुरसत होती थी कि वह बैठ कर अपनी तस्वीर बनवा सकें। बदलते वक्त के साथ तक्नीक भी बदली और इचाथ हुआ कैमरे का कैमरा। साला यही तो पूरी कहानी की जड़ है। शुरुवात में सिर्फ बड़े बिजनिसमेन और राजा रजवाडे ही कोई मौके पर तस्वीर खिचवा पाते थे। पर देरे देरे कैमरे की कीमत कम होने लगी। और ब्लैक और वाइट कैमरा बड़ी शादियों की शान बन गया। वक्त और आगे बड़ा, और कैमरे के साथ लोग भी रंगिन हो गये। अब हर शादी में एक कैमरामैन होना इतना जरूरी हो गया था कि उसके बिना लोग दुले को पिकमंगा समझ लेते थे अब हर कोई सेलफी क्विन और फोटो मास्टर बन कर अपने आपको फन्नेखा समझने लग गया जिसके वजह से दुला दुलन को तस्वीर खिचवाते वक्त वो महराजा महरानी वाला सलिब्रिटी फिल नहीं आता था इसलिए एक नए कार्यक्रम की शुरुवात की गई बनाई गई एक नए रसम जिसे शादी के पहले किया जाता है हम सब जिसे प्री वेडिंग, फोटोग्राफी, विडियोग्राफी के नाम से जानते हैं जहां एक तरफ कई लोगों ने उसे बिजनेस मान लिया है वहीं कुछ लोगों ने इस कला में अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया है